हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope you all are doing well. तो मैं हूं Joshika from LearnoHub, the free learning platform जहां पर आप पढ़ सकते हैं maths, science, SST absolutely for free at LearnoHub.com. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं class 8 mathematics ICSE board का second chapter, that is your exponents. इसकी हम आज एक्सरसाइज 2A तक कवर कर लेंगे। तो are you all excited? I know कि सब लोगों को ये लगता है कि बस मैम एक्सरसाइज के सारे सॉल्यूशंस करा दे, ऐसा ही है ना? कमेंट सेक्शन में बताना। So without getting any delay let's get started. तो चलिए बात करते हैं with the introduction of exponents, जिसमें आप देखोगे कि Exponents एक्चुअली में होता क्या है। मान लेते हैं कि जो x है हमारा वो एक रियल नंबर है, ठीक है भाई। n क्या है? इंटीजर है, यानी पॉजिटिव हो सकता है, नेगेटिव हो सकता है। तो हम जानते हैं कि जब हम किसी रियल नंबर को बार बार मल्टीप्लाई करें, कहने के लिए क्या हो जाएगा, n टाइम्स मल्टीप्लाई करें, हमें नहीं पता कितनी टाइम्स से, n टाइम्स से, तो हम इसको क्या बोल देते हैं, x to the power n। क्या बोल देते हैं, x to the power n, यानी x जो है वो n टाइम्स मल्टीप्लाई हुआ था, ठीक है। जैसे कि अगर आप देखो 2 मल्टीप्लाई 2 को हम क्या लिख सकते हैं, 2 स्क्वायर लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना, 2 का स्क्वायर है, ठीक है। यहाँ पर x कितनी बार आ रहा है, n टाइम्स आ रहा है, इसलिए x की पावर n हो गया है। क्लियर हुई बात, ठीक है। अब यहाँ पर आप जानते हो कि ये जो x to the power n है, ये देखो यहाँ पर ये जो है ना ये n है, is called an exponential expression with base x। इसका बेस क्या है, x है, और Exponent और इंडेक्स और पावर क्या है, n है। इस x to the power n में इसको हम क्या बोलते हैं, एक एक्सपोनेंशियल एक्सप्रेशन हो गया ये। ओके मैम, इस एक्सप्रेशन का नाम हम देख लिए। इसमें ये जो x है इसको हम किस नाम से जानते हैं, बेस। और इस n को अगर आप सबसे पहले जिस नाम को सबने सुना है वो है पावर, ठीक है। और इसके दूसरे नाम क्या है, इसके दूसरे नाम क्या है, ए इंडेक्स, ठीक है। आप ध्यान रखना। तो ये यहाँ पर बात हो गई। इसको हम पढ़ते कैसे हैं, x to the power n या फिर x raise to the power n हम इसको पढ़ते हैं। इसको कैसे पढ़ोगे, x n थोड़ा ना पढ़ोगे, क्या पढ़ोगे, x raise to the power n, जिसका मतलब हो जाएगा x की पावर में क्या है, n है। क्लियर हो गया। यहाँ पर मैंने एक, अ, इमेज भी लगा रखी है जिसमें आप देख रहे हो a और उसकी पावर है b।
इसको कैसे पढ़ेंगे जल्दी बताओ, क्योंकि मैम ने अभी अभी बताया है, यानी मैं नहीं, बिल्कुल सही। तो आप मुझे बताओगे कैसे कमेंट सेक्शन में कि इसको कैसे पढ़ने वाले हैं। लेट मी नो कितने लोगों को यहाँ तक की कहानी जो है समझ में आ गई है। कैसे मालूम पड़ेगा मुझे, आप मेरे सामने तो हो नहीं, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताना पड़ेगा। तो बताएँगे ना, आई एम वेटिंग, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर देखते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो चलिए अब बात करते हैं इस Exponents चैप्टर के कुछ लॉज के बारे में। Introduction तो हम देख ही चुके हैं, अब हम किसकी बात करने जा रहे हैं, लॉ। तो इस लॉ को पढ़ने के लिए सबसे पहला लॉ जो आ रहा है वो क्या है आपका, प्रोडक्ट लॉ। इस लॉ में क्या है कि a raise to the power m multiply a raise to the power n is equal to, अगर यहाँ पे आपको क्या देख पा रहे हो कि जो ये बेस है, इसको बेस ही कहते थे ना, बताया था, बेस सेम है, पावर जो है वो डिफरेंट है और दोनों ही किस में है, प्रोडक्ट में है। तो क्या लॉ होता है यहाँ पर, बेस को आप एज इट इज लिखोगे और मल्टीप्लाई में अगर है दो पावर डिफरेंट है तो उन दोनों को क्या कर दोगे, ऐड कर दोगे। तो a to the power m plus n हो जाता है। एग्जाम्पल ले ले, two to the power three multiply two to the power two, यहाँ पर भी बेस क्या है, सेम, क्या है वो टू, पावर क्या है डिफरेंट, एन की वैल्यू थ्री, एन की वैल्यू टू, क्या करोगे, प्रोडक्ट लॉ लगा दोगे, two to the power three plus two which is equal to two to the power five हो गया। तो ये डन हो गया प्रोडक्ट लॉ। अब बात किसकी करेंगे next, that is your quotient law, जिसमें क्या होता है कि आप डिवाइड करते हो, यहाँ पर a raise to the power m, a raise to the power n है, दोनों किसमें है, डिवाइड में है। यहाँ पर भी आप एक चीज कॉमन देख पा रहे हो कि दोनों का जो बेस है वो सेम है, दैट इज योर ए, है ना, सेम है ना, ठीक है। यहाँ पर ये, यहाँ पे जब आप देखोगे कि अगर m आपका n से बड़ा है, मतलब a raise to the power m जो है, जो m पावर है वो अगर n से बड़ी है, तब आपका क्या होता है ये quotient law, a raise to the power m minus n हो जाता है। जैसे कि प्रोडक्ट में हम ऐड कर देते हैं, क्वोशेंट में हम माइनस कर देते हैं। इसके लिए अगर आप एग्जाम्पल लोगे तो आप ले सकते हो two raise to the power three upon two raise to the power two, that gives you this m is greater than 2, base is same, quotient law is applicable. तो 2 raised to the power 3 minus 2 which is equal to 2 की पावर 1, ठीक है। वहीं पर अगर मान लो किसी कंडीशन में ऐसा हो जाए कि 2 raised to the power 2 upon 2 raised to the power 3, यानी n m जो है वो छोटा हो गया है n से, यानी n बड़ा हो गया है, तब यहाँ पर आपका ये वाला कंडीशन जब फुलफिल हो गई तो आपका ये जो फॉर्मूला है क्वोशेंट लॉ का जो लॉ है वो हो जाता है one upon a to the power n minus m, जो बड़ा है उसमें से आप छोटे को माइनस करोगे तो ये हो जाएगा one upon two three minus two, ठीक है, ये हो जाएगा आपका वन अपॉन टू आंसर हो जाएगा। क्लियर। अब देखते हैं Next law, that is your third law of the exponents chapter, that is your product power law. क्या है ये? पावर लॉ है। इसमें क्या है, अगर ए की पावर m है और इस ब्रैकेट के बाहर भी एक पावर है तो क्या होगा, इन दोनों पावर में क्या हो जाता है, मल्टीप्लिकेशन हो जाता है। जैसे कि two raise to the power three bracket के बाहर एक और पावर है वो है टू, तो आप इसको कैसे सॉल्व करोगे, by simply multiplying the powers which gives you two raise to the power six. Fulfil complete हो गया है, समझ में आ गया है, जल्दी बताना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज हम देख सकते हैं कि अगर मान लो कि n की पावर जो है वो इवन है, तो आपका जो minus two to the power n है और ये n क्या है, इवन है, तो आपका ये जो माइनस टू है ना, इसको आप जब पावर सॉल्व करोगे तो ये जो आंसर आपको देगा ये पॉजिटिव में देगा। एग्जाम्पल ले लें, ठीक है, minus two raise to the power even यानी फोर कर दो, टू कर दो, ठीक है, मैंने फोर कर दी। आप इसको क्या लिखोगे, minus two multiply minus two multiply minus two multiply minus two करोगे, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा sixteen, minus minus positive, minus minus positive, positive positive positive, okay. तो यहाँ पर आंसर क्या हो गया, सिक्सटीन, ओके। वहीं पर अगर n की पावर में ऑड कर दूं, minus two raise to the power three कर दूं, तो आपका आंसर क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। एट तो हो जाएगा लेकिन negative negative positive positive negative negative, ठीक है। तो इन जनरलाइज्ड अगर इस चीज को हम करते हैं तो क्या करते हैं कि अगर माइनस ए की पावर अगर एन है और अगर ये एन जो है वो इवन है तो ये किसके बराबर हो सकता है, a to the power n के बराबर लिख सकते हो। वहीं पर माइनस ए की पावर अगर एन है और एन जो है वो ऑड है तो आपका माइनस का साइन भी वहां पर आएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए बात करते हैं नेगेटिव इंटीग्रल Exponent की। अगर आपके पास कोई भी नॉन जीरो रैशनल नंबर होता है तो वहां पर आप देखोगे कि रैशनल नंबर क्या है, ए। इस ए की पावर अगर माइनस एन है तो ये किसके इक्वल होता है, one upon a to the power n के इक्वल होता है। वहीं पर अगर a to the power n है तो that is the reciprocal of one upon a raise to the power minus n. यहाँ से इन दोनों एक्सप्रेशन से ये कंक्लूजन निकल कर आया था कि a raise to the power minus n जो है और a raise to the power n जो है वो एक दूसरे के क्या है, रेसिप्रोकल है। तो इन्हीं के बेस एग्जाम्पल है एक, वो है आपका Four upon three raise to the power minus three. तो इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो ये क्या हो जाएगा, a raise to the power minus three, है ना। अगर मान लो ये ए है, ये भी तो कोई रैशनल नंबर ही है ना, तो that is equal to the reciprocal of this one. इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, फोर अपॉन थ्री का थ्री अपॉन फोर, और पावर क्या हो जाती है, पॉजिटिव। तो ये इसका आंसर हो जाता है। इसको आप सॉल्व करते हो three upon four upon three upon multiply करोगे twenty seven upon sixty four इसका आंसर आएगा। तो इस तरीके से हम जितने भी लॉज पढ़े हैं, जितने भी रिलेशंस पढ़ रहे हैं, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि जितने भी Exponents के क्वेश्चंस होंगे उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ज़रूर यूज होगा, तभी वो सॉल्व होगा। देखते हैं एग्जाम्पल्स। तो चलिए देख लेते हैं एग्जाम्पल्स। तो यहाँ पर है आपके पास evaluate and express as a rational number of the form m upon n, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है इसका, ए डिस्कस कर रहे हैं हम, minus two upon three raise to the power minus four multiply minus three upon five raise to the power two, ये आपका क्वेश्चन है। ओके, यहाँ पर इसको हम क्या लिख सकते हैं, अगर इसका रेसिप्रोकल कर दें minus three upon two raise to the power four हो जाएगा। यहाँ पर किसी भी अगर रैशनल नंबर की पावर अगर इवन होती है तो उसको हम क्या मानते हैं, पॉजिटिव आएगा, यानी थ्री अपॉन फाइव का स्क्वायर हो जाएगा। हो गया कि नहीं? बिल्कुल हो गया। हुआ या नहीं हुआ ये आप मुझे बताओ अभी देख के। अब आप यहाँ पर मुझसे कहोगे कि मैम यहाँ पर भी अब वही सिचुएशन है कि पावर अगर इवन हो गई है तो ये भी पॉजिटिव ही आएगा। बिल्कुल सही सोच रहे हो। तो थ्री अपॉन टू की पावर फोर हो जाएगी, थ्री अपॉन फाइव की पावर टू है, तो इसको सॉल्व करोगे कितना आएगा, थ्री थ्री टू थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री जा एट्टी वन। तो ये आपका सॉल्व होकर आएगा eighty one upon sixteen multiply nine upon twenty five, ठीक, ओके। हम्म। इसको अगर और सॉल्व करना चाहोगे तो और भी सॉल्व होगा। उसमें क्या करोगे आप, ये हो गया सेवन टू नाइन, सिक्सटीन का मल्टीप्लाई करोगे ट्वेंटी फाइव से three, seven twenty nine upon four hundred is the answer for this. तो हमने इसको एक रैशनल नंबर के फॉर्म में ले आए हैं, ले आए हैं ना, तो अपना आंसर आप लिख लीजिएगा। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल, जिसमें बोला है कि इवोल्यूट करना है आपको। क्वेश्चन है कुछ ये कि two raise to the power minus one divide by two raise to the power minus one पूरे का square multiply minus five upon eight minus one. This is the question. Okay, तो इसको क्या लिख सकते हो, a raise to the power minus n, यानी इसको लिख दोगे one upon two divided by one upon five raise to the power two multiply minus eight upon five की पावर वन। ये हुआ यहाँ तक, ठीक है। अब क्या करोगे, अब वन अपॉन टू अगर हम यहाँ पर इसको अगर हम डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर हम साइन क्या चेंज करेंगे और इसका रेसिप्रोकल करते हैं, ये आपने पहले भी पढ़ा है पहले वाले चैप्टर्स में। तो ये हो जाएगा फाइव की power square minus eight upon five, ये हो गया फाइव अपॉन टू का square multiply minus eight upon five. Solve करेंगे इसको क्या लिखोगे, five multiply five upon two multiply two multiply minus eight upon five. एक फाइव से फाइव कट गया, फोर टू जा हो गया, ये हो जाएगा माइनस टेन। क्या आंसर आ रहा है, माइनस टेन आंसर आ रहा है। ठीक है, सॉल्व कर लोगे, ये इसका आंसर हो गया है। और लेट मी नो कितने लोगों का सेम आंसर आया है। कहीं पर भी कोई डाउट आता है तो आप उस क्वेश्चन को मुझे कहाँ भेजोगे, LearnoHub.com के आस्क क्वेश्चन सेक्शन मॉड्यूल जो है वहां पर आप मुझे भेजना, मैं ट्राई करूंगी जितना जल्दी हो सके उसका आंसर देने की। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो चलिए अब देखेंगे हम अपना नेक्स्ट एग्जाम्पल जिसमें भी कुछ हमारे लॉज यूज होने वाले हैं, जो कि है आपका minus three upon two raise to the power minus three और उसका भी raise to the power two. तो ये कौन सा लॉ हो गया है, पावर लॉ हुआ है या नहीं? आपको बताया था क्या था, a raise to the power अगर m है और इसकी पावर एक और है तो ये a raise to the power m n हो जाता है, यही बताया था। ठीक है मैम, अब क्या हो करोगे, minus three upon two minus three multiply six, ओ सॉरी मल्टीप्लाई टू कर दोगे, क्या हो जाएगा ये minus three upon two raise to the power minus six हो जाएगा। अब अगर पावर नेगेटिव में है और यहाँ पर वो किसके बराबर हो जाएगा, इसका रेसिप्रोकल कर दो, पावर पॉजिटिव हो जाती है, two upon three minus six हो गया, हो गया raise to the power six हो गया। सॉल्व करोगे माइनस टू मल्टीप्लाई, यहाँ पर क्या हो गया, minus two upon three raise to the power six हो गया है। और ये जो रैशनल नंबर है इसकी पावर क्या है, ये इवन है। तो नेक्स्ट यहाँ पर कंसेप्ट, एक जनरल कंसेप्ट था, क्या था, किसी की भी पावर अगर इवन होती है तो उसका आंसर क्या है, पॉजिटिव ही आता है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, two upon three raise to the power six लिख सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, two multiply two multiply two multiply two multiply two multiply two upon Three multiply three multiply three multiply three multiply three multiply three. यहाँ पर सॉल्व करोगे आंसर मिलेगा, कर लेते हैं। टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा कितने होते हैं बच्चों, थर्टी टू, थर्टी टू टू जा सिक्सटी फोर अपॉन थ्री, थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन थ्री जा एटी वन, एटी वन थ्री जा two four three, two four three, three जा नाइन, ट्वेल्व, सेवन टू नाइन। तो ये आपका किसका आंसर हो गया है इस एक्सप्रेशन का, जहाँ पर हमने यूज करे हैं दो कंसेप्ट, एक था आपका पावर लॉ, दूसरा है फिर यहाँ पर रेसिप्रोकल वाला लॉ, और एक और यूज हुआ है वो क्या है, अगर किसी की पावर इवन है तो उसका आंसर पॉजिटिव आता है तो पॉजिटिव में। क्लियर? तो आपको आंसर मिल चुका है। नाउ मूव अहेड। तो चलिए बात करते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल, जिसको देख के काफी बच्चे ही सोचते हैं ये हमसे नहीं हो पाएगा, ऐसे कैसे नहीं होगा, चलो देखते हैं कैसे होता है। क्या दिया गया है, if three raised to the power 3x minus 1 divided by 9 is equal to 27, then you have to find the value of x. Okay, तो यहाँ पर अगर इसको मैं 3 raised to the power 3x minus 1 कर दिया और मुझे डिवाइड को मैं चेंज कर देती हूँ मल्टीप्लाई में, तो ये क्या हो जाएगा, इसका reciprocal sign change 1 upon 9 हो जाएगा is equal to 27. Now you can see 3 raised to the power 3x minus 1 upon 9 को क्या लिख सकती हूँ मैं, 3 का स्क्वायर इज इक्वल टू ये क्या है, 3 का क्यूब। क्यूब कैसे है, 3 3 जा 9, 9 3 जा 27। Okay, now you have to see ये किसके फॉर्मेट में है, क्वोशेंट लॉ के फॉर्म में है। तो क्या लिखोगे, by using quotient law a raised to the power m upon a raised to the power n is equal to a raised to the power m minus n। यही करने वाले हैं, बेस सेम है, पावर डिफरेंट है, तो क्या हो जाएगा, three three x minus one, three raised to the power three x minus one minus two is equal to three raised to the power three. Now you can see the base is same, then you have to equate the power. Base जब सेम होता है और एल एच एस और आर एच एस में बेस सेम है तो उनकी पावर्स को हम इक्वल कर देते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, three x minus three is equal to three, that is x, three x is equal to three plus three, three x is equal to six, x is equal to two.
X की वैल्यू कितनी आ गई है, टू आ गई है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस होंगे तो आप कैसे सॉल्व करने हैं आप ये देख ही रहे हैं। अब हम जाएंगे अपनी एक्सरसाइज पे जिसका आप सभी को था इंतजार। चलते हैं, चलिए देखिए, चलते हैं। क्या है पहला क्वेश्चन? पहले क्वेश्चन में आपको इवोल्यूट करना है, जिसमें आप देख पा रहे हो कि three raise to the power minus one multiply three four raise to the power minus one bracket में है और फिर divided by six to the power minus one. ठीक है, तो three raise to the power minus one को मैं क्या लिख सकती हूँ अगर इसका सॉल्यूशन करूंगी तो one upon three multiply one upon four divided by one upon six, यही है। ठीक है, ओके, क्योंकि हमने पढ़ा था a raise to the power minus n को हम क्या लिख सकते हैं, वो हमने यहाँ पर उस तरीके से लिख लिया है। अब क्या करोगे आप, अब यहाँ पर one upon three multiply one upon four, अगर मेरे को इसको मल्टीप्लाई में चेंज करना है तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, रेसिप्रोकल होके सिक्स हो जाएगा। देन यू कैन सी ये कितना हो गया टू और टू टू जो four, then your answer is one upon two. आ गया वन अपॉन टू आंसर। अब देखते हैं इसके बाद वाला क्वेश्चन। ये जो पार्ट था ये सेकंड पार्ट था, काफी सारे पार्ट्स हैं इसमें, मैंने स्किप कराए हैं। जो भी स्किप हुए हैं वो आपको प्रैक्टिस करने हैं, ये आप ध्यान रखना। मैथ्स में बिना प्रैक्टिस के काम नहीं चलता है, तो then you have to practice more questions. उससे क्या होगा, कहाँ पर कौन सा लॉ किस तरीके से एक्सप्रेशन सॉल्व हो रहा है, ये आपके दिमाग में ना देख के ही, मतलब आप जैसे देखोगे ना, प्रैक्टिस जितनी करोगे, क्वेश्चन देखोगे, समझ में आ जाएगा कि इसके स्टेप्स क्या हैं। ऐसा बिल्कुल होना चाहिए मैथ्स। देखते हैं नेक्स्ट। तो आपके पास क्वेश्चन क्या है, सिक्स्थ पार्ट है इसका, five to the raise to the power square minus three square multiply two upon three की पावर माइनस थ्री। ओके, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। हम्म, तो यहाँ पर आप देखोगे five raise to the power square minus three raise to the power square multiply two raise two upon three की raise to the power minus three. तो इसका आप अगर रेसिप्रोकल कर देंगे तो पावर क्या हो जाएगी, पॉजिटिव। ठीक है, हो गई पॉजिटिव। ठीक, अब क्या करोगे, twenty five minus nine multiply three upon two three, ये कितना हो जाएगा बच्चों, सोचो। तो बच्चों मल्टीप्लाई माइनस होके कितना आया आपके पास, sixteen. Sixteen multiply three upon two raise to the power three, इसको सॉल्व करोगे sixteen multiply three multiply three multiply three upon two multiply two multiply two, ये कैंसिल एट टाइम्स, ये कैंसिल फोर टाइम्स, ये कैंसिल टू टाइम्स, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन टू जा fifty four, fifty four is the answer for the this part. Okay, now come to the ninth part.
बीच के सारे क्वेश्चन आपको करने हैं। वो क्या है यहाँ पर three upon five raise three upon five की raise to the power minus two, उसकी भी पावर है माइनस टू, ठीक है। तो यहाँ पर डायरेक्ट आपको पावर लॉ यूज हो रहा है, तो क्या होगा three upon five minus two multiply minus two, mine two two या फोर, माइनस माइनस पॉजिटिव, तो ये आपका आ जाएगा थ्री अपॉन फाइव की पावर फोर। इसको आप सॉल्व करोगे ये निकल कर आएगा eighty one upon six twenty five, ठीक है। ये पोर्शन भी हो गया। Now come to the tenth one. Tenth में क्या है, फाइव की पावर माइनस वन मल्टीप्लाई कर लेते हैं। फाइव की पावर माइनस वन को क्या लिखोगे आप, one upon five multiply one upon three divided by one upon six. Solve करते हैं तो ये आएगा one upon five multiply one upon three, multiply में चेंज करोगे, इसका रेसिप्रोकल करोगे, सिक्स थ्री टू जा six, two upon five is the answer for the tenth part. और I know कि यहाँ तक क्लियर हो ही गया होगा, और जब क्वेश्चंस करोगे जो कि मैंने स्किप कराए हैं तो और भी चीजें क्लियर हो जाएँगी। अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो चलिए बात करेंगे second question from the exercise two A. यहाँ पर आप देख रहे हो कि if 1125 is equal to the three to the power m multiply three to the power n, then you have to find the value of m and n. Okay, कैसे करें इसको सॉल्व? इसको हम सबसे पहले सॉल्व कर सकते हैं by doing the LCM of this one. ठीक है, तो ये क्या है 1125। इसको कैसे मालूम पड़े किससे डिवाइड करें, ये तो हमें पता चल रहा है कि कहीं ना कहीं ये थ्री और फाइव का ही होने वाला है। अगर कैसे मालूम पड़ता है कि कोई भी नंबर जो है वो डिविजिबल है थ्री से, कैसे मालूम पड़ता है? अगर इनके सारे जो भी डिजिट्स हैं उनका अगर हम ऐड करके देख रहे हैं, five two seven seven two nine, nine is divisible by three, तो थ्री से डिवाइड हो सकता है। और फाइव से भी कैसे मालूम पड़ता है, जिसके लास्ट में फाइव या जीरो होता है तो वो नंबर जो है वो डिविजिबल होता है फाइव से। ठीक, करो थ्री से, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन गए ट्वेंटी टू बचे, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, फिफ्टीन फाइव, थ्री जे वन टू फाइव, ये हो जाएगा five twenty five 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 one one. कब तक करते हैं? जब तक हमारे पास बिल्कुल प्राइम फैक्टर्स नहीं आ जाते हैं। तो अब आप यहाँ पे देख रहे हो कि इसके एलसीएम के बाद हमारे पास आया है three multiply three, five multiply five, five. यहाँ से आप देख पा रहे हो कि थ्री की पावर है स्क्वायर, फाइव की पावर है cube. Now compare this one, then you can see and you will get your answer. N, M की वैल्यू है टू, एन की वैल्यू है three. Done with this question, now move ahead. Third question की बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में क्या है कि आपको x की वैल्यू निकालनी है, जहाँ पर बोला है कि if nine multiply three raise to the power x is equal to twenty seven raise to the power two x minus three, ये क्वेश्चन है।
तो यहाँ पे क्या देख सकते हो आप कि नाइन को क्या लिख सकते हैं, थ्री का स्क्वायर मल्टीप्लाई थ्री, थ्री की पावर एक्स। यहाँ पर भी क्या लिख सकते हो, थ्री का cube raise to the power two x minus three. यहाँ पर देख के मालूम पड़ गया कि यहाँ पे प्रोडक्ट लॉ लग जाएगा क्योंकि बेस सेम है, पावर डिफरेंट है। तो थ्री ये क्या हो जाएगा, x plus two, power add हो जाती है जब बेस सेम होते हैं। यहाँ पर लग रहा है आपका पावर लॉ, वो लगा लेते हैं। तो three, three multiply two x minus three. अब जब बेस सेम है और L H S R H S में इक्वल में बेस सेम है तो पावर को क्या कर देते हैं, इक्वल कर देते हैं। तो ये हो जाएगा x plus two is equal to three two x minus three. X plus two is equal to three का सब पूरे ब्रैकेट अगर ओपन करोगे तो थ्री का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो सिक्स एक्स यहाँ पर हो गया nine. Now you can solve this equation. कैसे सॉल्व करोगे, एक्स एक्स के वेरिएबल्स को एक साथ करोगे और जो वैसे वेरिएबल्स हैं उनको अलग कर दोगे। तो इसको अगर यहाँ ले जाओ, इसको यहाँ ले जाओ, ये पॉजिटिव है तो x minus six x is equal to minus two, sorry minus nine minus two minus five x is equal to minus eleven, minus से माइनस हो गया cancel, x is equal to eleven upon five. So this is your answer for this question. Now move ahead. So I hope आज हमने जितने भी न्यूमेरिकल सॉल्व किए वो आपने भी मेरे साथ साथ प्रैक्टिस की है और मैंने जो बोला है वो आप करोगे। क्या बोला था मैंने कि जितने भी क्वेश्चन स्किप हुए हैं वो आपको करने हैं, अपने घर में प्रैक्टिस करनी है। कहीं पर भी कोई डाउट होगा तो आप पूछ ही लोगे LearnoHub.com के आस्क क्वेश्चन सेक्शन मॉड्यूल में। और जैसा कि आप जानते हो LearnoHub फ्री है पर बेस्ट, और यहाँ पर आपको मिलता है maths science S S T absolutely for free at LearnoHub.com. So thank you everyone.